एक बार फिर से आपका मेरे यूटूब चैनल पर स्वागत है मैं आज आपके लिए इंस्टेट कमंडोकला बनाने जा रही हूं उसके लिए जो सामगरी चाहिए उसमें एक चमस तेल एक चमस चीनी एक चमस नमक थोड़ा सपिंच हल्दी आदा नीमू एक इनो शैसे और जित हम स्टार्ट करते हैं अब हम एक बॉल लेते हैं बॉल में बैसन डालते हैं उसमें ये चीनी नमक हल्दी और तेल अब में इसको मिक्स करते हैं इसको मिक्स करते हैं इसको अच्छे से मिक्स करके इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते हैं देखिए इसको थोड़ा थोड़ा पानी करके इसको मिलाते हैं देखेशे में इस पूरा पानी मिला दिया गणा जो पुरा मिलाके ऐसे मिक्स करते हैं उच्छे से पूरा फिट लेते अब शाव कला देशे से मिल जाता है अब हम मिलाने के बाद अब हम इसको पारव से के लिए धब कर रख देते हैं चलू करके यह कुकर रखेंगे कुकर में दो ग्लास पानी डाल दिया है अब यह पानी कि बुल्बुले से उठेंगे अब हम यह टिन लेंगे इन टिन में हमने घी लगा दिया जिससे यह चिपके नहीं हमारे बुल्बुले आने लग गए अब हम यह बैटर में इनोड आ देंगे पुरा एक पाउच पिर यह नीबुद अब इसको हम लाएंगे तो एक गरफ में खुदा है अब इसको हम टिन में डालेंगे टिन में डालेंगे टिन को आधा भरेंगे अब इसके भड़ आ। हम रप्ध कर लगा लुदल को पिसितल आपके ला स्टल को हम ते लगा अब इसमें डखका दगा देखें और दस मिन बाद देखेंगे चौंप के लिए पानी बनाएंगे दालेंगे एक चमच दालेंगे अब देखेंगे और पानी दालेंगे और यह आदर गलाव पानी दालेंगे एक चमच दो चमच चीनी डालेंगे पर इसमें आदा निम्मू डालेंगे अब इसको उकल ले देखें देखेंगे पानी में उकाल आ गया अब इसको हम बंद कर देते हैं अब हमारे भोगलों को देखेंगे देखेंगे अब इसमें हम नाइफ डालके चेक करते हैं कि एक दम साफ आये तब थोड़े पांच मिंट और अब हम धक्कन उखार के देखेंगे और फिर वापस नाइफ लागा के देखेंगे बीच में से देखिए हमारा तयार है इसको थंडा होने के लिए रख लेते हैं अब देखेंगे उने इसको बाहर निकाल लिया अब इसको थंडा होने देखेंगे नाइप से साइड में सहसे करते हैं इसको एक प्लेट में पाते हैं देखें हमारा तयार है देखें कितना इस्पंजी हो गया अब इसको थंडा होने देते हैं अब यह जो पानी शुका बनाए था इसमें डालते हैं अब इसमें डाल लिया अब इसके हम पीस कर लेंगी देखें अब यह आप खाने के लिए तयार है आप इसको सॉस या चटनी के साथ खा सकते हैं यह वीडियो आपको कैसा लगा सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पटन नवाई